नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt grenade smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है वन ट्रिपल नाइन में। तो इसकी प्राइस काफी सही है क्योंकि ये है एक rough and tough smart watch, मतलब कि ये है आउटडोर रगेड स्मार्ट वॉच और इसमें आपको मिलती है मिलिट्री ग्रेड की टफनेस। ये है एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच और इसमें आपको मिलती है कॉलिंग रेंज 10 मीटर, मतलब कि आपके फोन और स्मार्ट वॉच के बीच में 10 मीटर या उससे कम का डिस्टेंस होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। इसके अलावा इसमें है 1.39 इंच का H D display, heart rate and S P two monitor, 120 plus workout mode, voice assistant और ये है I P sixty seven water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो इसकी डिजाइन, इसका लुक और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है, सॉलिड है, स्टडी है और इसमें आपको मिलती है ये मेटल बॉडी, जिंक एलोय का केस यूज किया गया है और यहाँ पे जो स्ट्रैप्स सिलिकॉन के हैं 22 एम एम के, जो काफी अच्छी क्वालिटी के हैं। ऊपर में है एक मेटालिक बकल, दो स्ट्रैप्स होल्डर। यहाँ पे आपको मिलते हैं दो बटन्स, ये है क्राउन बटन जिसे आप रोटेट भी कर सकते हो और इसके अलावा यहाँ पे है स्पीकर और ये है माइक। बैक में है 2 पिन चार्जिंग स्लॉट और S P two heart rate sensor. आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को अलाइन करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और फिर होल में अलाइन करना है ऊपर में, इस तरीके से। बात करते हैं Battery और Charging, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है थ्री फिफ्टी एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर, आपको मिलेगा 7 डेज का Battery बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग यूज करोगे तो आपको मिलेगा 2 से 3 दिन का Battery बैकअप। Charging करने के लिए आप 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की Battery लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा Battery बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको ऊपर वाले बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है, जब लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है दाफिट। दाफिट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन। आपको अपना जेंडर सेट करना है मेल फीमेल। आपकी बर्थडे सेट कीजिए। इसके बाद आपकी हाइट सेंटीमीटर में और आपका वेट केजी में सेट कीजिए। डन कीजिए, अलाउ कीजिए। ऊपर में यहाँ पे लिखा होगा ऐड डिवाइस, आपको इस पे टैप करना है। वाइल यूजिंग द ऐप पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। फायरबोल्ट 137 तो आपको यहाँ पे शो करेगा, आपको इस पे टैप करना है। डन कीजिए, कंटिन्यू। फिर जाइए डिवाइस के टैब में और यहाँ पे शो करेगा बैटरी लेवल, मतलब कि समझ जाना कि आपकी जो वॉच है सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है आपके फोन के साथ। फिर आपको मिलेगा ये पेयरिंग रिक्वेस्ट, आपको पेयर पे टैप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में कॉल का फीचर ऑन हो जाएगा, मतलब कि अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। तो सबसे पहले है वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन। तो वॉच फेस को चेंज करने के लिए आपको इस तरीके से वन टैप करना है। वॉच फेस चेंज कर सकते हो आप वन टैप में, इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आपको डाउनलोड करना है तो लास्ट में फेस गैलरी पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको शो करेंगे अलग अलग कैटेगरीज, जैसे कि new watch faces, recommended, art, funny, colourful, modern और क्लासिक। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं 150 प्लस Watch Faces. अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना हुआ तो आपको उस कैटेगरी को ओपन करना है। अब मुझे एक ऐसे वॉच फेस को डाउनलोड करना है जिसमें बैटरी लेवल शो करे, तो आपको एक ऐसे वॉच फेस को डाउनलोड करने के लिए उस पर टैप करना है, जैसे कि मैं करूंगा इसे और करूंगा अप्लाई। तो आप इस तरीके से अपने किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे बैटरी लेवल भी शो किया जाता है वॉच फेस पे। अगर आपको अपनी खुद की फोटो सेट करनी हुई तो आप वो भी कर सकते हो। आपको वॉच फेस नंबर दो पे जाना है, लिखा होगा एडिट, आपको उस पर टैप करना है, अलाउ कीजिए और लास्ट में यहाँ पे होगा चूज फ्रॉम एल्बम, उस पर टैप कीजिए, गैलरी को ओपन कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो, ऊपर नीचे सेट कर सकते हो। फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम जो है ऊपर में शो कर रहा है, अगर आप चाहो तो इसे नीचे भी कर सकते हो। यहाँ पे है टाइम पोजीशन, हम करेंगे बिलो, डन। फिर है अबव टाइम बिलो टाइम, मतलब कि टाइम के ऊपर और टाइम के नीचे आपको क्या शो करना है। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर शो करे डेट और टाइम के नीचे शो करे स्टेप्स। इस तरीके से आप कोई भी दो चीजों को शो कर सकते हो। फिर आपको करना है टेक्स्ट के कलर को चूज, तो आपको कौन सा कलर चूज करना है सेट कीजिए, फिर करिए सेव। इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। तो जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच में एक साथ एट वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि वॉच फेस नंबर दो और जो एट है आप उन्हीं को चेंज कर सकते हो, बाकी वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और इसे स्वाइप करना है स्विच करने के लिए। सेट करने के लिए उस पर टैप कीजिए। फिर आगे है नोटिफिकेशन, तो आपको इस पर टैप करना है। फोन को ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए। इसके बाद आपको मैसेज को भी ऑन करना है, अलाउ कीजिए। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। जैसे कि मुझे ऑन करना है ट्विटर के लिए, तो उसे ऑन करूंगा। इनेबल कीजिए, दा पिट को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। इसके अलावा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अगर आपको अपने फोन के सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन को रिसीव करना है अपनी वॉच में तो आपको अदर्स को ऑन करना है। हालांकि अदर्स को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में बैटरी बैकअप काफी कम मिलेगा, इसलिए अगर आप चाहते हो बैटरी बैकअप ठीक ठाक मिले तो आपको अदर्स को ऑफ ही रखना है। अब अगर कोई भी कॉल आएगा तो इस तरीके से आपको शो करेगा कॉल का प्रीव्यू आपकी वॉच में।
तो इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का प्रीव्यू आपकी वॉच में। कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर शो होगा और आपकी वॉच में बजेगी रिंगटोन और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट अगर आपने सेट किया होगा तो। और यहाँ पे आपको मिलते हैं तीन ऑप्शन। जो रिंगटोन बज रही है आपकी वॉच में उसे अगर आपको म्यूट करना हुआ तो इस पर टैप कीजिए, आपकी वॉच में रिंगटोन बजना म्यूट हो जाएगा। और ये है दो ऑप्शन इस कॉल को आंसर करने के लिए और कट करने के लिए। अगर आपने आंसर कर दिया तो आपको अब मिलेंगे यहाँ पे चार ऑप्शन। सबसे पहले है इस कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का, तो आप कॉल के वॉल्यूम को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। बाद में है कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, तो जो कॉल है चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो कॉल चले फोन में तो आपको इस पर टैप करना है, जो कॉल है स्विच हो जाएगा फोन में। अगर आपको वापस आना है वॉच में तो टैप कीजिए। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर पाओगे, watch to phone, phone to watch. ये है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन, तो अगर आप माइक को म्यूट करोगे तो सामने वालों को आपकी आवाज नहीं जाएगी। और एंड में है कॉल को कट करने का ऑप्शन। अगर आपको कॉल को रिसीव नहीं करना है अपनी वॉच में तो आप कॉल के फीचर को ऑफ भी कर सकते हो। तो आपको जाना है सबसे पहले टॉगल में और यहाँ पे होगा फोन ऑन, आपको इसे ऑफ करना है। जैसे आप इसे ऑफ करोगे मतलब कि आप देखोगे ये अब ग्रे हो जाएगा। इसके बाद अगर आप कोई भी कॉल रिसीव करोगे तो आपकी वॉच में रिसीव नहीं होगा, आपको केवल शो करेगा कॉल का रिमाइंडर इस तरीके से। यहाँ पे रिसीव करने का ऑप्शन नहीं है। हालांकि इस तरीके से आपको कॉल का प्रीव्यू मिलेगा, कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो किया जाएगा, आपकी वॉच में होगा वाइब्रेशन। और यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, इस कॉल के प्रीव्यू को यहाँ से रिमूव करने का और इसे यहाँ से कट करने का। अगर आपको कॉल के फीचर को यूज करना है, अगर आपको कॉल को रिसीव करना है अपनी वॉच में तो आपको जो टॉगल है इससे ऑन रखना है फोन को। ये कलर में होगा तभी आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव कर पाओगे। आप देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच का डिस्प्ले ऑन होता नहीं है। हालांकि वॉच करती वाइब्रेट, आपको डिस्प्ले को ऑन करना पड़ेगा। ये है वो एसएमएस जो रिसीव हुआ है। इस तरीके से कॉन्टैक्ट करना में नंबर शो होगा और यहाँ पे होगा मैसेज का कंटेंट। हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। और आप इस तरीके से मैसेज को रीड कर सकते हो स्वाइप करके, और यहाँ से आप मैसेज को रिमूव भी कर सकते हो, मतलब क्लियर भी कर सकते हो। अगर आपने यहाँ से देखना मिस कर दिया तो आपको जाना है होम पेज पे, करना है स्वाइप अप और यहाँ पे आपको शो करेंगे मैसेज। आपको जिसे ओपन करना है उस पर टैप कीजिए ओपन करने के लिए। आप यहाँ पे एसएमएस में मैक्सिमम चार से पांच लाइन रीड कर पाओगे। अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना हुआ तो यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन, सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। और यहाँ पे आपको शो करेंगे पिछले पांच मैसेज। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप टेक्स्ट आता है तो कैसे शो करेगा। तो व्हाट्सएप आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच में डिस्प्ले ऑन होता नहीं है, डिस्प्ले को आपको ऑन करना पड़ेगा। हालांकि वॉच करती है वाइब्रेट। तो ये रहा व्हाट्सएप टेक्स्ट, इस तरीके से आपको शो करेगा। अगर आपने यहाँ पे देखना मिस कर दिया तो जाइए होम पेज पे, कीजिए स्वाइप अप। इस तरीके से आप व्हाट्सएप को ओपन कर सकते हो, रीड कर सकते हो मैसेज को। और यहाँ पे आपको शो करेंगे मैक्सिमम छह से सात लाइन। हालांकि व्हाट्सएप से अगर आपको कोई भी वॉइस कॉल या वीडियो कॉल आता है तो आपको उसका मिलेगा रिमाइंडर और आप उस व्हाट्सएप वॉइस कॉल को रिसीव भी कर सकते हो अपनी वॉच में।
आगे है Find Device. तो आप इस फीचर के जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पे टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट और आपकी वॉच में बजेगा टोन। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आगे है अलार्म। आप अलार्म यहाँ से भी ऐड कर सकते हो, हालांकि हम ऐड करेंगे अपनी वॉच के जरिए। इसके बाद है शटर। तो जैसे आप इस पर टैप करोगे और परमिशन को अलाउ करोगे तो आपकी वॉच में ओपन होगा कैमरा शटर और आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। तो आप उस शटर बटन पे टैप करके या अपनी वॉच को शेक करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो इस तरीके से। आगे है E-Card, मतलब कि क्यूआर कोड को ऐड करने का ऑप्शन। तो आप अपनी वॉच में आपके किसी भी सोशल मीडिया प्रोफाइल के क्यूआर कोड को, पेमेंट्स के क्यूआर कोड को या Contacts के क्यूआर कोड को ऐड कर सकते हो। तो आपको E-Card पे टैप करना है, अपलोड पे टैप कीजिए, क्यूआर कोड पे टैप कीजिए। जिस किसी क्यूआर कोड को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। जैसे कि मुझे सेट करना है इसे, ये है इंस्टाग्राम के लिए, और आपको यहाँ पे टाइटल ऐड करना है, जैसे कि ये है इंस्टा के लिए, तो आपको यहाँ पे टाइप करना है इंस्टा या इंस्टाग्राम। ओके कीजिए, सेव कीजिए। फिर से ऐड करने के लिए प्लस के साइन पे टैप कीजिए और आप इस तरीके से तीन क्यूआर कोड ऐड कर पाओगे। तो अब ये दूसरा है फोन पे के लिए, मैं टाइप करूंगा फोन पे। अगर आपको किसी क्यूआर कोड को रिप्लेस करना है तो आपको सिंपली उस पर टैप करके उन्हें चेंज करना है इस तरीके से। अगर आपको किसी को यहाँ से रिमूव करना है तो स्वाइप कीजिए और कीजिए माइनस के साइन पर टैप रिमूव करने के लिए। सेव करने के लिए बैक जाइए। आगे है फेवरेट Contacts. तो आप अपनी वॉच में एक साथ एट Contacts को सेव करके रख सकते हो। आपको फेवरेट Contacts पे टैप करना है, ऐड पे टैप कीजिए। जिन किसी Contacts को आपको ऐड करना है आपको उस कॉन्टैक्ट के सामने नंबर होगा, उस नंबर पे टैप करना है। इस तरीके से टैप करने पे वहां पे टिक शो होगी। इस तरीके से आप ऐड कर सकते हो कोई भी एट Contacts. तो मैंने एट Contacts को चूज कर लिया है। फिर आपको करना है सेव पे टैप। जिस ऑर्डर में ये Contacts यहाँ पे शो कर रहे हैं सेम उसी ऑर्डर में आपकी वॉच में भी शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो। तो आपको थ्री बार पे लॉन्ग टैप करके ट्रैक करना है इन्हें ऊपर नीचे करने के लिए इस तरीके से। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को रिमूव करना है तो आपको स्वाइप करना है इसे और माइनस पे टैप करना है रिमूव करने के लिए। ऐड करने के लिए प्लस के साइन पे टैप कीजिए और सेव करने के लिए कीजिए डन। डन शो करेगा, मतलब कि आपके जो कॉन्टैक्ट सेव हो चुके हैं आपकी वॉच में। बैक जाइए। आगे अदर्स, इसमें सबसे पहले है Time Format. तो आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते। जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है सेम वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो Time Format है उसे चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे है दो ऑप्शन, ट्वेल्व आवर या फिर ट्वेंटी फोर आवर। आपको जिस फॉर्मेट में Time Format को सेट करना है उस पर टैप कीजिए, डन कीजिए। यूनिट और लैंग्वेज को आपको चेंज नहीं करना है, इन्हें रखना है एज it is.
आगे है Auto Lock, मतलब कि स्क्रीन टाइम आउट। तो अगर आपने एक बार अपनी वॉच के डिस्प्ले को ऑन कर दिया तो कितने सेकंड के लिए डिस्प्ले ऑन रहेगा उसे कहते हैं Auto Lock. तो यहाँ पे ऑप्शन है अलग अलग, पांच सेकंड से लेकर थर्टी सेकंड तक। तो मान लेते हैं मैंने सेट किया है फिफ्टीन सेकंड, मतलब कि मेरी वॉच में डिस्प्ले पंद्रह सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। आगे है Quick View, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। तो अगर आपने इसे ऑन किया है तो इससे होता क्या है, तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको डिस्प्ले को ऑन करना हो तो आपको अपनी वॉच को ऊपर की ओर रेस्ट करना है, आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। आगे है कंट्रोल फोन म्यूजिक। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में जो भी म्यूजिक है उसे कंट्रोल करना आपके वॉच के जरिए, तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद है DND. तो DND को ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले टाइम को सेट करना है, स्टार्ट टाइम एंड टाइम। जो टाइम आप सेट करोगे उस टाइम के दौरान DND काम करेगा। DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल शो नहीं करेंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा। आगे है Battery Saver Mode. तो अगर आप Battery Saver Mode को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में बैटरी आप सेव कर पाओगे। हालांकि अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में होंगी चार चीजें। आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम नहीं करेगा, डिस्प्ले ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी, वाइब्रेशन काम नहीं करेगा और जो रेस्ट वेक का फीचर है वो भी काम नहीं करेगा। आगे है वेदर। तो आपको इसे ऑन करना है और आपको अपनी सिटी यहाँ पे ऐड करनी है। जैसे कि मेरी सिटी है मुंबई, तो मैं टाइप करूंगा मुंबई, मुंबई पे टैप करना है तो मुझे शो करेगा मुंबई का वेदर मेरी वॉच में। ये है ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहे तो आपको इस पर टैप करके टाइमर को सेट करना है। जैसे कि मैंने सेट किया है, मान लेते हैं ट्वेंटी मिनट, तो मेरी वॉच में अब हर ट्वेंटी मिनट के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। लेकिन ऐसा करने से बैटरी बैकअप काफी कम मिलेगा आपको, इसलिए अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको इसे सेट करना है क्लोज पे, मतलब कि आपकी वॉच में अब ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजर नहीं होगा। आप जब चाहे तब मैन्युअली अपनी वॉच में हार्ट रेट को मेजर कर सकते हो बड़ी आसानी से। फिर ये है Physiological Cycle Reminder. तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना हुआ तो आपको इसे ऑन करना है। लास्ट टाइम आपको पीरियड कब आया था उसकी डेट आपको यहाँ पे सेट करनी है, डन कीजिए। और लास्ट में है Drink Water Reminder, पानी पीने का रिमाइंडर भी आप सेट कर सकते हो, आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम सुबह कितने बजे आपको स्टार्ट करना है पानी पीना, तो मैं चाहता हूँ सुबह में स्टार्ट हो जाए नौ बजे, पहला रिमाइंडर। और आपको ऐसा कितनी बार करना है, मैं चाहता हूँ दिन में हो ऐसा छह बार। और आपको हर कितने घंटे के बाद ऐसा पानी पीने का रिमाइंडर चाहिए, तो मैं चाहता हूँ हर दो घंटे। तो अब इस तरीके से हर दो घंटे के बाद छह बार पानी पीने का रिमाइंडर आएगा आपकी वॉच में। फिर बैक जाइए तो आगे है अपग्रेड, मतलब कि आप यहाँ से अपडेट को चेक कर सकते हो, अगर अवेलेबल होगा तो आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हो यहाँ से। अब बात करते हैं Profile Settings की, तो आपको लास्ट वाले टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल पे टैप करके आप यहाँ से अपना जेंडर, बर्थडे, हाइट, वेट और जो स्टेप लेंथ है मतलब कि कदमों की लंबाई चेंज कर सकते हो जब चाहे तब यहाँ से इस तरीके से। फिर यह है गोल, मतलब कि डेली स्टेप गोल। तो डेली आपको कितने स्टेप चलने हैं आप यहाँ से जो अपना डेली स्टेप गोल है चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। आगे है Background ऑपरेशन प्रोटेक्शन गाइड। तो अगर आप चाहते हो आपका जो दा फिट ऐप है वो बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे और जो आपकी वॉच है आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो, तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इसे ओपन करना है रिसेंट ऐप में।
और आइकन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा लॉक this app या कीप ओपन, आपको इस पे टैप करना है, लॉक का आइकन शो करेगा। इसके बाद आपको जाना है ऐप इन्फो में, Battery में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड पे। आगे है Google Fit. तो इस फिट ऐप में आपका जो भी एक्टिविटी और हेल्थ डेटा है उसे अगर आपको सिंक करना हुआ आपके गूगल अकाउंट के साथ तो आपको करना है इस पे टैप और करना है कनेक्ट। अब बात करते हैं होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी और वाइटल डेटा। आप स्वाइप करके इसे कर सकते हो रिफ्रेश। सबसे पहले यहाँ पे शो करेगा आपका आज का डेटा, मतलब कि आपके स्टेप्स, डिस्टेंस, कैलोरी, एनर्जी और आपका वर्कआउट टाइम। यहाँ पे शो करेगा आपका स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपका स्लीप डेटा रिकॉर्ड हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है। और आप अपनी वॉच में आपका हार्ट रेट और एसपी जो भी करोगे मेजर आपको यहाँ पे शो करेगा उसका डेटा। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का सेटअप कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है दो बटन, ऊपर वाली है क्राउन बटन और नीचे वाली है पुश बटन। तो अगर आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है उसे ऑन करना हुआ तो आपको दोनों में से किसी भी एक पे प्रेस करना है, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, ऊपर या नीचे। ऊपर वाले बटन पे प्रेस करके आप डिस्प्ले को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको इस तरीके से करना है राइट में swipe step by step back जाने के लिए। अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा स्विच ऑफ करने का ऑप्शन, आपको टिक पे टैप करना है स्विच ऑफ करने के लिए। और होम पेज पे होते हुए अगर आप इसे करोगे रोटेट तो आप जो Watch Faces है उसे चेंज कर सकते हो इस तरीके से। यह क्राउन बटन, मतलब कि आप इसे घुमा भी सकते हो। तो अगर आप किसी भी मेनू में चाहते हो तो आप वहां पे भी स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन कर सकते हो ऊपर नीचे करने के लिए। नीचे वाला बटन जो है वो है वर्कआउट मोड को एक्सेस करने के लिए। तो अगर आप किसी भी पेज पे हो, अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो ओपन हो जाएगा वर्कआउट मोड इस तरीके से। और यहाँ पे आपको मिलते हैं 20 वर्कआउट मोड, हालांकि आपके पास ऑप्शन है 120 प्लस। अगर आपको ऐड करना हुआ तो नीचे आपको मिलेगा प्लस का साइन, टैप कीजिए। यहाँ पे है अलग अलग कैटेगरी, उसे ओपन कीजिए और जिसे ऐड करना है उसके सामने प्लस का साइन होगा, उस पर टैप कीजिए ऐड करने के लिए। तो मैंने जो नए ऐड किए हैं आपको अब ऊपर में शो करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो क्रिकेट, टेबल टेनिस। मैंने पांच नए ऐड किए, मतलब कि यहाँ से नीचे से पांच रिमूव हो जाएंगे। आप जितने ऐड करोगे उतने रिमूव हो जाएंगे। आप यहाँ पे एक साथ प्लेस कर पाओगे ट्वेंटी वर्कआउट मोड को। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर, ऊपर में डेट, डे और नीचे है Battery लेवल। सबसे पहला टॉगल है कॉलिंग के फीचर का। तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शन। सबसे पहला है कॉल के फीचर को ऑन ऑफ करने का टॉगल। तो अगर ये ऑन है मतलब कि आपकी वॉच में आप कॉल को रिसीव कर पाओगे। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना है तो आपको इसे ऑफ करना है। यह है ऑडियो बीटी। तो अगर आप कोई भी मीडिया प्ले करोगे आपके फोन में उसका साउंड प्ले होगा आपकी वॉच में, अगर आप इसे ऑन करोगे तो। अगर आप इसे ऑफ करोगे मतलब कि आप जो भी मीडिया प्ले करोगे आपके फोन में उसका साउंड आपके फोन में ही प्ले होगा।
फिर है फोन रिसेट, तो अगर आप करोगे फोन रिसेट तो होंगी आपकी वॉच में तीन चीजें। कॉल का फीचर ऑफ हो जाएगा, आपने जो भी Contacts ऐड किए थे वो सभी हो जाएंगे क्लियर, और आपकी जो भी कॉल हिस्ट्री है वो भी हो जाएगी क्लियर। फिर ये है मेनू स्टाइल को चेंज करने का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको मिलते हैं छह अलग अलग मेनू स्टाइल, जैसे कि हनीकॉम है, इसके बाद लिस्ट व्यू है, grid view, levels, parallel, surface, honeycomb. तो आप इस तरीके से मेनू स्टाइल को चेंज कर सकते हो। फिर यह ब्राइटनेस को चेंज करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से स्लाइड करके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। इसके आगे है टॉर्च का ऑप्शन, तो आप यहाँ से वन टैप में टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हो। ये है क्यूआर कोड, जो भी आपने क्यूआर कोड ऐड किए उन्हें आप देख सकते हो यहाँ से, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्टा, फोन पे, पेटीएम। आप एरो पे टैप करके स्विच कर सकते हो और जो पेमेंट्स उन्हें एक्सेप्ट कर सकते हो या फिर जो अपना प्रोफाइल है उसे शेयर कर सकते हो। फिर ये है सेटिंग्स, इसमें पहले है डिस्प्ले और ये है ब्राइटनेस, यहाँ से भी आप एडजस्ट कर सकते हो। बाद में Auto Lock, मतलब कि स्क्रीन टाइम आउट जो हमने ऐप में सेट किया है पंद्रह सेकंड के लिए, वही आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। फिर ये Watch Faces आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, स्वाइप करके सेट करने के लिए टैप कीजिए। फिर है मेनू व्यू, तो आप यहाँ से भी मेनू स्टाइल को चेंज कर सकते हो, जिसे सेट करना है उस पर टैप कीजिए। इस तरीके से आपको शो करेगा मेनू स्टाइल। डिस्प्ले में सबसे एंड में है Quick View, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर है वाइब्रेट एंड रिंग, तो अगर कोई भी कॉल आता है तो आपकी वॉच में अलर्ट कैसा चाहिए, तो यहाँ पे मोड में है तीन अलग अलग ऑप्शन। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में केवल वाइब्रेशन हो तो आपको सेट करना है वाइब्रेट पे। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में रिंगटोन भी बजे और वाइब्रेशन भी हो तो आपको सेट करना है दूसरे पे। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में रिंगटोन वाइब्रेशन कुछ ना हो, आपकी वॉच रहे म्यूट साइलेंट, तो आपको म्यूट पे सेट करना है। फिर है इंटेंसिटी, मतलब कि वाइब्रेशन आपको कौन से लेवल पे सेट करना है, स्ट्रॉन्ग या सॉफ्ट, आप अपने हिसाब से वाइब्रेशन की इंटेंसिटी सेट कर सकते हो। यह है DND मोड, आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। यह है लो पावर मोड, मतलब कि Battery Saver Mode, आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर ये है फोन कॉल जो हम देख चुके हैं, शॉर्टकट आपको मिल जाता है क्विक टॉगल में। इसके बाद है सिस्टम, जहां पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, रिस्टार्ट करने के लिए, स्विच ऑफ करने के लिए और इसे रिसेट करने के लिए। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप लेफ्ट तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट, जैसे कि एक्टिविटी है, sleep data, heart rate, BP, मतलब कि यहाँ पे है ब्लड प्रेशर, तो आप अपनी वॉच में ब्लड प्रेशर भी मेजर कर सकते हो। और यह S P two stress measurement भी दिया गया है। वेदर ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो अभी फिलहाल कितना वेदर है, आज का सनराइज सनसेट टाइम और आने वाले अगले छह दिन का मैक्सिमम मिनिमम वेदर आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। इसके आगे प्लस का साइन, तो आप जो अलग अलग शॉर्टकट है उन्हें ऐड कर पाओगे, तो टैप कीजिए। इस तरीके से आप सभी शॉर्टकट को ऐड कर सकते हो। तो मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है। अगर आपको इनमें से किसी भी शॉर्टकट को रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है, माइनस के साइन पे टैप कीजिए रिमूव करने के लिए और इसे रखने के लिए बीच पे टैप कीजिए। फिर आगे है फोन कॉल, तो जो भी आपने Contacts ऐड किए आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे Contacts में, और अगर आपको इनमें से किसी को भी कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए।
फिर ये है रिसेंट कॉल, आपके रिसेंट कॉल्स यहाँ पे शो करेंगे डेट वाइज, और अगर आप चाहो तो फिर से उसे कॉल कर सकते हो उस पर टैप करके। अगर आपको आपके रिसेंट कॉल्स को क्लियर करना हुआ, रिमूव करना हुआ यहाँ से, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया नीचे क्लियर ऑल का, सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। फिर ये है डायल पैड, तो आप किसी भी नंबर को डायल कर सकते हो काफी आसानी से, इस तरीके से कॉल कर सकते हो उसे। इसके बाद है शटर बटन, तो आपको टैप करना है, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। हालांकि आपको दाफी टैप को पहले ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप टैप करोगे तो आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। फिर आप टैप करके या शेक करके फोटो कैप्चर कर पाओगे अपने फोन में वॉच के जरिए। फिर इसके आगे है वर्कआउट मोड, तो अगर आपको किसी भी वर्कआउट को स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए। तो यहाँ पे शो किया जाएगा कितना टाइम हुआ है इस वर्कआउट को, कितने स्टेप्स आप चले हो, कैलोरी कितनी बर्न हुई है, आपका एवरेज हार्ट रेट। इसके अलावा अगर आपको इसे पोस्ट करना है तो इस तरीके से पोस्ट कीजिए, रिज्यूम करने के लिए फिर से इस तरीके से स्वाइप कीजिए और एंड करने के लिए एंड पे टैप कीजिए। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके बाद है मैसेज, आप यहाँ से रीड कर पाओगे। और ये है म्यूजिक प्लेयर, तो आपको प्ले पे टैप करना है म्यूजिक को प्ले करने के लिए। प्रीवियस, नेक्स्ट। हालांकि यहाँ पे वॉल्यूम का कोई भी कंट्रोल नहीं दिया गया है, आपको अपने फोन से ही करना पड़ेगा वॉल्यूम को एडजस्ट। और जो म्यूजिक प्ले हो रहा है वो हो रहा है आपकी वॉच में। अगर आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो मेरे फोन में तो आपको जाना है सेटिंग्स में या फिर पहले टॉगल में, फोन कॉल के फीचर के टॉगल को ओपन कीजिए, ऑडियो बीटी को ऑफ कीजिए। अब म्यूजिक प्ले होगा आपके फोन में। अगर आपको प्ले करना है अपने वॉच में म्यूजिक को तो इसे ऑन कीजिए ऑडियो बीटी को। इसके बाद अगर मैं प्ले करूंगा तो प्ले होगा मेरी वॉच में। आगे है टाइमर Alarm, तो आप यहाँ पे एक साथ आठ Alarm को ऐड कर सकते हो। आपको टाइम पे टैप करना है, टाइम सेट कीजिए, our minute, A M P M को सेट कीजिए, टिक पे टैप कीजिए। कौन से दिन को आपको Alarm को प्ले करना है उन दिन को आपको चूज करना है, टिक करके इस तरीके से। फिर एंड में कीजिए टिक। सेव करने के लिए बैक जाइए। इस तरीके से आप Alarm को सेट कर पाओगे, ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से, और आप टैप करके उसे चेंज भी कर सकते हो और उसे यहाँ से क्लियर भी कर सकते हो। जब भी Alarm का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा Alarm का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। अब बात करते हैं मेनू की, तो आपको होम पेज पे करना है स्वाइप राइट, आपको मिलेगा यहाँ पे क्विक शॉर्टकट। सबसे पहले है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट, बिक्सबी या सीरी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको टैप करना है। How is the weather today,
Today In Surat, it is cloudy from 0000 hours to 1600 hours with a high of 30 and a low of 26.
इसके बाद है settings, heart rate, phone call का फीचर, वर्कआउट और म्यूजिक। टैप करोगे यहाँ पे तो आपको सारे मेनू एक साथ शो करेंगे, जैसे कि एक्टिविटी। तो हम मोस्ट ऑफ मेनूज को देख चुके हैं, जो बाकी देखना है वो है, तो हम पहले ही मोस्ट ऑफ मेनूज को देख चुके हैं, जो बाकी देखना है वो है वर्कआउट रिकॉर्ड। तो आप अगर कोई भी वर्कआउट करोगे उसका डेटा अगर सेव हुआ होगा तो यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे है कैल्सी का फीचर, तो आप कैल्सी को यूज कर सकते हो अपनी वॉच में। हालांकि इसमें फाइंड my phone का फीचर नहीं है, इसके अलावा गेम्स भी आपको इसमें नहीं मिलते। दोस्तों तो ये था fireboltt grenade smartwatch का फुल Setup Guide. अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।